Google Sheets step by step learning series में आज आप लोगों के सामने मैं रखना चाहता हूं report design features. कुछ फीचर्स आप लोगों के सामने रखूंगा जो आपको इस रिपोर्ट को डिजाइन करने में बहुत ही यूजफुल रहेंगे। तो आगे लेके चलता हूं वीडियो में और इन बेसिक report design feature को आप लोगों के सामने एक्सप्लोर करता हूं। इनिशिएटिव लिया है, क्या हुआ? ब्रह्मांड। <laughs> अभी हम लोग google sheets के बेसिक्स को एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहे हैं और उसी सीरीज में मैं आप लोगों के सामने आज कुछ फीचर्स रखूंगा रिपोर्ट डिजाइन से रिलेटेड। आज इस रिपोर्ट डिजाइन का बहुत ही बेसिक बेसिक बात करूंगा, लेकिन आगे चल के ये एक्सपेंशन भी देखने को आपको मिलेगा। तो यहाँ पे अभी मेरे पास एक छोटा सा डेटा सेट है और अगर मैं फाइल टैब की बात करूं तो काफी सारी बातें हम इसमें से कर चुके हैं, एडिट में से बातें कर चुके हैं, कट कॉपी पेस्ट आप लोग जानते हैं, delete row, insert row, hide column, hide row, ये सारी बातें मैं बता चुका हूं आपको ऑलरेडी। और जिन लोगों ने ऑलरेडी एक्सेल यूज किया हुआ है उनके लिए बिल्कुल सिंपल बात, ठीक है। और साथ के साथ इस व्यू टैब में फ्रिज पैंस का यूज बता चुका हूं, ग्रिड लाइंस क्या होता है वो बता चुका हूं, ठीक है। एक यहां पे देखिए, अगर हमारे सीट में फॉर्मूला लगा हुआ है तो कंट्रोल प्लस आप सो फॉर्मूला भी यहां से यूज कर सकते हैं व्यू टैब के अंदर, या कंट्रोल प्लस यूज कर सकते हैं। हाँ, शॉर्टकट, गूगल शीट शॉर्टकट की बात कर रहा हूं। गूगल शीट शॉर्टकट भी आप लोगों के पास मैं नेक्स्ट लेक्चर में लेकर आने की कोशिश करूंगा, ठीक है। आप लोग पूछते रहते हैं ना कि सर गूगल शीट में अलग कुछ शॉर्टकट होते हैं क्या? गूगल शीट के बहुत सारे शॉर्टकट आपको कॉमन मिलेंगे, लेकिन हाँ कुछ अलग शॉर्टकट भी हैं, वो आपको मैं नेक्स्ट क्लास में एक्सप्लोर करूंगा गूगल शॉर्टकट्स, ठीक है। तो सबसे पहले एक बिल्कुल बेसिक फीचर रखना चाहूंगा। ये जो मेरे पास ऑलरेडी डेटा है इसको मैं दूसरे सीट पे कॉपी करना चाहता हूं, copy sheets to other spreadsheets. तो मैं यहां पे सबसे पहले इसको सेलेक्ट कर लेना चाहूंगा, ठीक है। यहां पे प्लस पे क्लिक कर दिया, एक नया आपका वर्कशीट ओपन हो गया और यहां पे मैं पेस्ट कर देना चाहूंगा। अभी तो बहुत छोटा डेटा है तो इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपके पास लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा होगा तब जो आप कॉपी पेस्ट करने की कोशिश करोगे तो जिस तरीके का एक्चुअल फॉर्मेट आना चाहिए वैसा फॉर्मेट नहीं आएगा। ऐसे सिचुएशन में आप कोशिश किया कीजिए कि जब भी आपको कॉपी करना होगा कोई शीट और दूसरे वर्कशीट पे वो डेटा चाहिए होगा तो आपको रेदर देन उस तरीके से जो अभी मैंने बताया, आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है जिसको कॉपी करना है। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा copy to, duplicate, delete, rename, change colour. ये रहा टैब का कलर चेंज करना है तो टैब का कलर भी यहां से चेंज हो जाएगा। अभी सीट का नाम चेंज करना है, रीनेम, कॉपी टू हमें यूज करना ही रहा। कॉपी टू में भी दो ऑप्शन है, न्यू स्प्रेडशीट में लेके जाना चाहते हैं या एग्जिस्टिंग स्प्रेडशीट में, तो मैं लेके जाना चाहता हूं न्यू स्प्रेडशीट। और यहां से कॉपी टू न्यू स्प्रेडशीट में कॉपी हो गया है। ओपन स्प्रेडशीट, एक नया स्प्रेडशीट आपके सामने ओपन कर देगा। ये आपको वहां पे एज it is जैसे है डेटा वैसे ही आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं copy sheets to other spreadsheet. आप राइट क्लिक करके कॉपी करेंगे, वो एग्जैक्ट आपके फॉर्मेट समेत उठाएगा डेटा सेट।
उसके बाद दूसरा ऑप्शन आपके सामने रखता हूं, insert hyperlinks to easier navigation. अगर आपको नेविगेट करना हो, यहीं से कोई यूआरएल ओपन करना हो या content within the same tab पे मूव करना हो या किसी दूसरे जो है वर्कशीट उस पर मूव करना हो तो आप यूज कर सकते हैं हाइपरलिंक। हाइपरलिंक के लिए या तो आपको क्या करना है, कर्सर यहां रख दिया, इंसर्ट टैब के अंदर चले जाएं और यहां पे आपको मिल जाएगा इंसर्ट लिंक। आप यहां से भी जा सकते हो या control plus K is the shortcut of hyperlink. और यहां से अब आप चाहते क्या हो, सीट्स एंड नेम रेंज, यहां पे देखिए आप किसी पर्टिकुलर सीट पे जाना चाहते हो, जैसे मान के चलते मैं सीट टू पे जाना चाहता हूं, यहीं से, ठीक है, सीट टू पे जाना चाहता हूं और यहां पे क्लिक कर दीजिए और यहां पे क्लिक करके देखिए तो जरा इस पे क्लिक कीजिए, यहां पे क्लिक कीजिए, कहां पे लेके जाएगा, ये देखिए सीट टू पे लेके आ गया। तो इस तरीके से आप हाइपरलिंक को यूज कर सकते हैं। It is use to quickly access your web page, your document, ठीक है। अगर किसी को क्विकली एक्सेस करना है यहीं से यहीं तो आप पास कर सकते हैं, जैसे कंट्रोल के और यहां पे मान के चलते हैं मैंने पास कर दिया S T T P W W W dot innozant dot com. ये आपने क्या बना दिया, ये आपने एक लिंक बनाया है, देख लीजिए ये आपने एक लिंक क्रिएट किया और जब मैं इस पे क्लिक करूं तो देखिए कहां पे लेके चला जाएगा मुझे, ये मूव करके लेके जाएगा, रिडायरेक्ट कर रहा है ये W W W dot innozant dot com. बहुत आसानी से इसको आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको content within the same tab या किसी दूसरे वर्कशीट पे जाना है या कोई लिंक ओपन करना है, आपके पास ऑप्शन है हाइपरलिंक। इस हाइपरलिंक के बाद अब आपके सामने रखना चाहूंगा मैं group row and columns for better visibility. अगर आपको बेटर विजिबिलिटी रखना है तो कॉलम और रो को ग्रुप किया कीजिए। जैसे कि मान के चलते हैं ये वाला जो है कॉलम, सिंगल कॉलम की अभी बात कर रहा हूं मैं, या दो कॉलम ले लेते हैं, चलिए ये दोनों मान के चलते हैं मैं ग्रुपिंग कर देना चाहता हूं। तो राइट क्लिक करके अगर आप इसको ग्रुप कर देंगे तो आपको सब टोटल की याद आएगी जो हम लोगों ने एक्सेल में सीखा है। जिन्होंने नहीं सीखा है उनके लिए ये नया है, group column B to C. ये कॉलम को ग्रुप कर दिया, यहां पे आपको अपने हिसाब से एक्सपैंड और कोलैप्स आप कर सकते हैं। देखिए एक्सपैंड और कोलैप्स मतलब कोलैप्स करके रखिए जब आपको उस कॉलम की जरूरत नहीं है और एक्सपैंड करके रखिए जब आपको उसकी जरूरत है। उसी तरीके से आप जैसे कॉलम को कर सकते हैं वैसे ही आप इधर से भी कर सकते हैं, यहां से रो को भी करना चाहें राइट क्लिक करके यहां पे ग्रुप रो, तो यहां पे देखिए यहां पे भी आपके पास एक्सपैंड और कोलैप्स का ऑप्शन है। मतलब आप कॉलम और रो दोनों को एक्सपैंड और कोलैप्स कर सकते हो यूजिंग ग्रुपिंग ऑप्शन। मतलब सिंगल कॉलम और रो भी आप एक्सपेंड और कोलैप्स कर सकते हैं और ग्रुप ऑफ कॉलम और रो भी आप एक्सपेंड और कोलैप्स कर सकते हैं। साथ के साथ अगर आप इस टेबल को देखें अभी तो आपको दिख रहा होगा, बहुत ही हल्का सा दिख रहा होगा, लेकिन कलर शेडिंग दिख रहा होगा, ऑल्टरनेट कलर अप्लाई हो रखा है इसमें। तो अगर आपकी रिक्वायरमेंट कुछ इस टाइप का है, applying alternate colours to large tables, अगर आपके पास बहुत बड़ा सा टेबल है उसमें आप ऑल्टरनेट कलर अप्लाई करना चाहते हो तो आपके पास ऑप्शन है, आपने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे फॉर्मेट टैब के अंदर आपको मिल जाएगा, यहाँ देख लीजिए ऑल्टरनेट कलर्स।
फॉर्मेट टैब में भी अवेलेबल है, ये रहा आपके सामने ऑल्टरनेट कलर खुल के आ गया। या एक दूसरा ऑप्शन भी बता देता हूं, रेदर देन फॉर्मेट टैब पे जाने के, यहीं से ये जो कलर फिल कलर का ऑप्शन है, यहीं से जो आपके सामने फिल कलर का ऑप्शन दिख रहा है, आप यहां से भी जा सकते हो। सबसे नीचे दिख गया होगा आपको ऑल्टरनेट कलर्स, यहां देखिए इस ऑल्टरनेट कलर पे क्लिक कर दिया, मान के चलते मेरे डेटा सेट में हेडर तो है, और यहां से आप अपने पसंद का ऑल्टरनेट कलर आप अप्लाई कर सकते हैं, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट होगी उसके हिसाब से ऑल्टरनेट कलर आप अप्लाई कर सकते हैं। ये रिपोर्ट डिजाइन के टाइम पे large amount of data set जब होता है तो इस ऑल्टरनेट कलर की जरूरत हमें होती है, जिसमें आप अलग अलग कलर चूज करके यहां से डन करोगे तो वही कलर उसमें अप्लाई हो जाएगा ऑल्टरनेट। तो जिस तरीके से आपने ऑल्टरनेट कलर को अप्लाई करके देखा, वैसे ही हमारे पास अगर एक और रिक्वायरमेंट हो, मैं चाहूं थीम चेंज हो जाए, डिफाइन कर सकता हूं मैं थीम, ठीक है, तो मेरे पास थीम को भी डिफाइन करने का ऑप्शन है, इसका थीम ही चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो जिस तरीके का आप पैटर्न रखना चाहोगे, अभी डिफॉल्ट तो ये थीम लगा हुआ है, लेकिन अगर आप थीम चेंज करना चाहो तो आपके पास फॉर्मेट टैब में अवेलेबल है थीम का ऑप्शन। देखिए यहां से आप क्लिक करेंगे तो ये राइट हैंड साइड में आपको थीम दिख जाएगा बहुत सारे, और इसमें आप अपने अकॉर्डिंग जो थीम आप चाहेंगे वो थीम अप्लाई हो जाएगा, देख लीजिए, ठीक है। ऑल्टरनेट वहां पे कलर लगा हुआ है इसलिए उस पर अप्लाई नहीं किया, अदरवाइज उस पर भी अप्लाई कर देगा, जो डेटा सेट आपका रहेगा उस पर भी अप्लाई कर देगा, कर सकते हैं यूज इसको। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने रिपोर्ट डिजाइन से रिलेटेड कुछ कुछ बेसिक बेसिक बातें देखा और ये काम आएगा वो आप खुद जानते हैं, ठीक है। अभी हम लोग google sheets में बिल्कुल बेसिक स्टेज पे हैं और जैसे जैसे हम कोर्स में आगे बढ़ते जाएंगे आपको मैं एडवांस लेवल पे लेके जाऊंगा। और हमारा वो टाइम आ गया, अब थोड़ा सा कंडीशनल फॉर्मेटिंग कुछ शॉर्टकट बताते हुए फिर मैं मूव कर जाऊंगा फंक्शंस एंड फॉर्मूला पे। अगर हम लोग अपना कल बेहतर करना चाहते हैं तो अर्न करना जितना जरूरी है उतना ही जरूरी है सेविंग। और सेविंग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन, सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है इन्वेस्टमेंट। और इस दुनिया में जो सबसे बेहतर ऑप्शन अवेलेबल है इन्वेस्टमेंट करने के लिए वो है एजुकेशन, क्योंकि एजुकेशन ही सबसे ज्यादा मुनाफा दे सकता है। क्योंकि जिंदगी में अगर हमें सच में कुछ ऑसम करना है, ऑसम बनना है, तो ये याद रहे कि दिन रात हमें आग में तपना ही होगा। और उसी आग में तपने के साथ साथ जितना हम लोग खुद को रगड़ते जाएंगे उतना ही ज्यादा निखरते जाएंगे। Thank you for your love and support to innozant channel. Thank you.